नमस्कार मैं हूँ अन्षिता राजस्थान उप्चुनाओं में बीजेपी को लगे करारे जटके के बाद से यह सवाल अब हर किसी की जुबान पर है कि क्या बीजेपी मद्ध्रदेश में राजस्थान वाली गलती ही दोहराएगी या फिर शिवराज को मनाएगी ऐसा इसलिए क्योंकि शिवराज की पार्टी से नाराजगी किसी से छिपी नहीं है वो हर मौके पर अपनी नाराजगी जाहिर करते नज़र आ रहे हैं इसी बीच मद्ध्रदेश के मंत्री के ताजा बयान ने नई संभावनाओं को जन्म दे दिया है क्योंकि उन्होंने कहा कि पार्टी ने पुराने लोगों को फेक नहीं दिया है उनको किसी और काम में लगा रहे हैं अब विजेश रहा के बयान के बाद लोगों का कहना है कि इससे साफ हो गया है कि लोगसभा चुनाओं के चलते बीजेपी कोई रिस्क लेने के मूर में नहीं है आप जानते ही हैं कि मद्रदेश शुनाओं के तैयारियों के दोरान ही ये बात उठने लगी थी कि बीजेपी शिवराज को साइट कर रही है इसके बाद ऐसी चर्चाओं को बल तब मिला जब पहली सूची में दूसरी सूची में शिवराज का नाम ही नहीं आया इसके बाद ही शिवराज ने बगावती तेवर दिखाना शुरू कर दिया था उन्होंने खुले मंच से सवाल किया था कि मामा को मुख्यमंत्री बनना चाहिए या नहीं शिवराज के इस वीडियो से उपर तक हलचल मच गई इस वीडियो का असर ये हुआ कि सिवराज का लिस्ट में नाम आ गया इसके बाद माना ज़ा रहा था कि बीजेपी शिवराज के दवाव में आ गई अब तो अगर बीजेपी जीती तो सियम शिवराज ही होंगे लेकिन बीजेपी ने शिवराज के साथ खेल कर दिया और काफी समय लेने के बाद सीएम बना दिया मोहनियादब को शिवराज और उनके समर्थकों के लिए ये किसी बड़े जटके से कम नहीं था इसलिए अब एक बार फिर शिवराज ने बगावती तेवर दिखाना शुरू कर दिये अलग-अलग मौकों पर अलग-अलग मंचों से शिवराज अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं ऐसे में अब एक और वीडियो तेजी से वाइरल होने लगा इसमें शिवराज को कहते हुए सुना जा सकता है कि पोस्टर से सीम के फोटो ऐसे गायव हो जाते हैं जैसे गधे के सिर से सींग सिर्फ यही नहीं एक और वीडियो सामने आ रहा है इसमें भेनुदा में ही बेंड संचालकों ने सरकार के इस आदेश को लेकर सरकार के एक आदेश को लेकर शिवराज को ग्यापन सौपा शिवराज ने बेंड संचालकों को आश्वस्त करते हुए कह दिया कि आप बेंड बजाएं, ढोल बजाएं, ताशे बजाएं, कोई रोकेगा तो मैं देख लूँगा अब शिवराज के इस बयान में मैं देख लूँगा वाले लाइन को मोहन सरकार को आख दिखाने की तरह देखा जा रहा है दरसल मोहन यादव की केविनेट ने पहला आदेश जारी किया लाउड स्पीकर की तेज आवाज पर अंकुष को लेकर मोहन सरकार के आदेश में सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का जिकर करते हुए ये साफ कहा गया कि धार में और सावजने के स्थलो पर निर्धारे डेसिवल के भीतर ही लाउड स्पीकर बजाना होगा लेकिन शिवरास तो कुछ और ही कह रही है यही नहीं उन्होंने पिछले दिनों ये भी कहा था कि कई बार राजतिलक होते होते वनवास भी हो जाता है यहाँ पर भी उनका जिकर खुद से ही था अब बनवास और पोस्टर से फोटो गायव होने का बयान दोनों ही सीम नहीं बन पाने की कसक जाहिर कर रहे है इसलिए कयास हैं कि शिवराज अपनी ही पार्टी से कहीं बगावत ना कर दे जैसे ही इस तरह की खबरों ने जोर पकरना शुरू किया बीजेपी में एक बार फिर खलबली मच गई इस तरह के कयासों पर अब विराम लगाने के लिए मद्ध प्रदेश के आदिम जाती कल्याण मंती कुवर विजय स्चाह का बयान आ गया उन्होंने कहा कि पार्टी ने पुराने लोगों को फेक नहीं दिया है उनको किसी और काम में लगा रहे हैं हाला कि इसके साथ ही उन्होंने सख्त लहजे में ये भी कह दिया कि भाज़ुपा पद को किसी की बापोती नहीं समझती परिवर्तन जरूरी है अब जानकार उनके इस बयान को शिवरात से जोड़ कर देख रहे हैं उनका कहना है कि जिस तरह से शिवरात जगा जगा अपना दर्द बया कर रहे हैं इससे राज्जी की सियासत गर्माई हुई है इसलिए बीजेपी इस सियासी हलचल को थामने की कोशिश में लग गई है इसकी सबसे बड़ी वज़ा है राजस्थान की श्री गंगा नगर की करनपुर सीट का रिजल्ट जहां बीजेपी को करारी हार का मुँ देखना पड़ा कॉंग्रिस प्रत्याशी रुपंदर सिंग रूबी कुन्नर ने बीजेपी के सुरेंद्र पाल टीटी को बारा हजार पांसो से ज्यादा वोटों से हरा दिया आपको बता दे कि देश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था जब किसी प्रत्याशी को मंत्री बनाया गया था अब इस हार को लेकर जानकारू का दावा है कि वसुंदरा की अंदेखी बीजेपी को भारी पड़ गई इसलिए बीजेपी अब वही गलती मद्प्रदेश में तो नहीं दोहराएगी उल्टा राजस्तान में भी वसुंदरा के साथ रिष्टे दुरुस्त करेगी यहां तक कि 36 गड़ के पूरु सीम रमन सिंग को भी साधेगी क्योंकि बीजेपी समझ चुकी है कि प्रमुक्ष चेहरों की नाराजगी पार्टी को आगामी आम चुनावों में भारी पड़ सकती है इसलिए हो सकता है कि बीजेपी आला कमान इन्हें केंद्र की राजनीती में लेकर आए हाला कि वसुंदरा को जेपी नड़ा की टीम में शामिल करके पहले ही पार्टी ने ऐसे संके दे दिये थे लेकिन वसुंदरा इसके लिए राजी नहीं हुई थी और उन्हें टिकेट देना ही पड़ा था पार्टी आला कमान ने भी जबर्दस्त खेल खेला टिकेट भी दिया जीद भी हासिल की और फिट साइट कर दिया लेकिन अब परिस्तितियां अलग है राजसान की एक सीठ हारते ही बीजेपी को समझ आ गया है कि प्रमुक्ष चेहरों से पंगा भारी पड़ सकता है इसलिए उन्हें मनाने की शुरूआत उसने मद्ध प्रदेश से कर दी है हाला कि इसके साथ ही मंत्री साहब ने ये भी इशारा दे दिया है कि रोने धोने से कुछ नहीं होगा क्योंकि पद पर किसी एक का हक नहीं होता वो तो बदलता रहता है पार्टी आला कमान जिसे चाहेगा उसे बैठा देगा आज कोई तो कल कोई और होगा खैर जो भी हो फिलहाल ये बयान बता रही है कि बीजेपी में बेचैनी है ऐसे में अब देखना होगा कि बीजेपी शिवराज को मनाने में कामयाब हो पाती है या नहीं या फिर आगामी लोगसभा चुनाओं में पार्टी को इसका बड़ा हर जाना भुगतना पड़ेगा तो इस वीडियो में इतना ही आप चैनल रोधे यूट्यूब पर हमारे चैनल आर्टिकल 19 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए फेस्बुक पर लाइक कीजिए कॉमेंट किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं भी जरूर बताएगा टुटर है अर्टिकल 19 इंडिया इसे भी फॉलू कर लिए नमस्कार और बाद में नहीं रहे तो होर्डिंग से फोटनुयां से गाइब होता जैसे गधे के सिर से सींग पर कही बार राजते लग होते होते बनवा सब्सक्राइब नहीं है कि आप बैंड बजाओ आप धोल बजाओ आप तासे बजाओ कोई रोक नहीं है कोई रोकेगा तो मैं देखो मामा को मुखक मंत्री बनना चयाती नहीं मोधी जी को पुधान मंत्री बनना चयाती नहीं बाजबाजी सत्था अठरभृजाना चयाती नहीं तो आओ मेरे बैनों और भायों झाल झाल